हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए HP GK for Allied Services की ये हमारी 28वीं सीरीज़ है। इससे पहले हम 27 सीरीज़ों को डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने काफ़ी अच्छे क्वेश्चन डिस्कस किए हैं हर सीरीज़ में। आप उन सभी को देख सकते हो। मैं उन सभी का जो लिंक है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहां से उन सभी वीडियोस को देख सकते हो। आपको पता है कि अब आपको कुछ दिनों में एलाइड सर्विसेज की वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, तो आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें और अपने HP GK करंट अफेयर और आपकी जो 18 15 7 के बाद की जो हिस्ट्री है उसे अपना स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, क्योंकि वहीं से ही आपको प्रीलिम्स में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और मेन जो आपका एग्जामिनेशन रहेगा वहाँ से भी आपकी लगभग काफ़ी ज़्यादा तैयारी हो जाएगी। तो चलिए आज की ये वीडियो हम शुरू करते हैं। इसमें हमने टॉप 20 क्वेश्चन यहाँ पर इंक्लूड किए हैं जो डेफिनेटली आपकी हेल्प करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की किस पहाड़ी रियासत को लॉर्ड डलहौजी ने लैप्स की नीति के द्वारा अंग्रेजों साम्राज्य में मिलाया था? तो हिमाचल की पहाड़ी रियासत में लॉर्ड डलहौजी जो थे उन्होंने अपनी लैप्स नीति के द्वारा जो है बघाट जो रियासत थी उसको अपने राज्य में मिलाया था। तो बघाट इसका सही आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले का गठन कब हुआ था? तो हिमाचल प्रदेश का जो सिरमौर जिले का जो गठन हुआ था वो 15 अप्रैल 1948 को हुआ था। आपको पता है पुराने हिमाचल में हमारे पास जब 15 अप्रैल 1948 था तो उस समय चार जिले हुआ करते थे, जिसमें आपके थे चंबा, सिरमौर और मंडी और महासू। चंबा, सिरमौर, मंडी और महासू, यानी कि मंडी और महासू, ये चार जो थे पुराने हिमाचल में आते हैं। तो लगभग पुराने हिमाचल में आपका 48.40% जो हिस्सा आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्माष्टमी के दिन गद्दी लोग किस झील की यात्रा करते हैं? तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है। ये ऐसा यूनिक क्वेश्चन आपसे एलाइड सर्विसेज में जरूर पूछा जा सकता है। तो जन्माष्टमी के दिन जो गद्दी लोग हैं वो लामा जो डल लेक है जो जिला चंबा में है वहाँ की यात्रा करते हैं। तो आपको पता है कि जिला चंबा में बहुत सी जो है आपके पास लेक्स है, उसमें से एक लामा डल लेक है, चमेरा झील है, मणिमहेश झील है और भी कई झीलें जो है चंबा में प्रसिद्ध है। तो जो लामा, जो लामा डल लेक है, गद्दी लोग जन्माष्टमी के दिन इसकी यात्रा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरारी जो बरारी भाषा है कहाँ बोली जाती है? हिमाचल में आपको पता है कि काफ़ी जगह की अलग अलग लैंग्वेजेस रहती है, तो बरारी जो है लैंग्वेज है ये आपके पास बोली जाती है जुब्बल, कोटखाई, रोहडू के क्षेत्रों में। तो उसके अलावा एक और लैंग्वेज होती है कोंची, जिसको आपके बोला जाता है जैसे कि कुमारसेन, रामपुर और कोटगढ़ के इलाकों में कोची जो बोली जाती है, कोची बोली जाती है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है कि बरारी कहाँ की लैंग्वेज है, तो आप जुब्बल, कोटखाई और रोहडू के क्षेत्रों में जो, जो ये बरारी जो लैंग्वेज है वो बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यटन विकास निगम की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो जो हिमाचल प्रदेश का जो पर्यटक विकास निगम है उसकी स्थापना हुई थी 1972 में। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई है, तो उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिवालसर झील किस जिले में अवस्थित है? तो आप सभी को पता होगा जो ये रिवालसर झील है ये आपके पास मंडी जिले में स्थित है और ये एक ऐसा स्थान है जहाँ पर आपके तीनों धर्मों के जो शीर्ष आपको मंदिर मिल जाएंगे, जैसे कि सिख धर्म का यहाँ पर है और बौद्ध धर्म का यहाँ पर मंदिर है और हिंदुओं का भी यहाँ पर मंदिर है। तो आप इसमें देख सकते हैं मंडी में कई फेमस झीलें हैं, जैसे कि पराशर झील है और पराशर झील के किनारे आपको पता है कि पराशर ऋषि का मंदिर बना है जो कि पैगोड़ा शैली में बना हुआ है, काफ़ी फेमस वो मंदिर रहता है। और इस झील को जो है तैरते हुए टापू की झील भी कहा जाता है, क्योंकि जो पराशर झील है उसमें एक टापू है जो अपना स्थान हमेशा चेंज करता रहता है। तो ये भी आप नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामरू नाग झील की ऊंचाई कितनी है? तो कामरू नाग जो झील है इसकी ऊंचाई है दस हज़ार फीट। और जो ये झील पड़ती है आपके पास मंडी जो जिला है, मंडी जिले की जो चचोट तहसील है उसमें जो ये झील पड़ती है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कामरूनाग झील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र तल से लामा झील की ऊंचाई कितनी है? यानी कि समुद्र तल से जो लामा डल लेक है इसकी ऊंचाई कितनी है, तो ये पूछा गया है। कई बार इस प्रकार से भी आप अगर एलाइड और एच एस जैसे एग्जाम देते हो तो वहाँ पर डायरेक्टली आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लामा झील की ऊंचाई कितनी है। तो लामा झील की ऊंचाई है तीन हज़ार नौ सौ बासठ मीटर, आप इसे मीटर कर सकते हैं। और ये लामा जो डल झील है आपके पास चंबा में स्थित है और गद्दी लोग जो है यहीं की जन्माष्टमी के दिन इस झील की यात्रा करते हैं। तो ये आपके लिए मैंने यहाँ से क्वेश्चन लिंक कर दिया है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है आपके, यानी कि परशुराम ताल किस स्थान पर स्थित है? यानी कि परशुराम ताल जो है हिमाचल प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो ये आपके पास है रेणुका में। आपको पता है कि परशुराम की जो, जो परशुराम जी का जो संबंध रहता है वो निर्मंड जिला कुल्लू से रहता है। वहाँ पर जो है आपकी बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है और भुंडा उत्सव बारह साल बाद मनाया जाता है। और आपको पता है कि रेणुका झील जो है हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है और गोविंद सागर आपकी सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। तो ये भी आप फैक्ट याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की विश्व की इक्कीसवीं, भारत की तीसरी और हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील अड़तालीस सौ तिरासी मीटर कौन सी है? यानी कि यहाँ पर पूछा गया है कि विश्व की इक्कीसवीं और भारत की तीसरी और हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? यानी कि हिमाचल प्रदेश में जो सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है वो है सूरजताल। इसकी जो हाइट है वो चार हज़ार आठ सौ तिरासी मीटर दी गई है और ये जो झील है आपके पास लाहौल स्पीति जिले में स्थित है, तो आप इसे भी याद रख सकते हैं। लाहौल स्पीति जिले में आपको बहुत सी झीलें देखने को मिल जाएगी, जैसे यूनामसी झील, सूरजताल झील, चंद्रताल झील, नीलकंठ झील और भी झीलें हो सकती है लाहौल स्पीति में। तो जो फेमस झील है अब उसमें आपके चंद्रताल है, सूरजताल है, नीलकंठ है, यूनामसो झील है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है।
इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की कौन सी झील सात झीलों का समूह मानी जाती है? तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है कि डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हिमाचल की कौन सी झील जो है सात झीलों का समूह है, वो है लामा डल लेक, जो सात झीलों का समूह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोरंग झील किस जिले में स्थित है? तो सोरंग जो झील है ये आपके पास जिला किन्नौर में स्थित है। जिला किन्नौर के ये निचार जो तहसील पड़ती है उस तहसील में ये झील पड़ती है। और किन्नौर में जो है एक और फेमस लेक है जिसका नाम है नाको लेक। नाको लेक जो है आपके पास हंगरंग जो घाटी पड़ती है उस तहसील में ये झील पड़ती है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रनाहन झील किस पर्वत चोटी पर स्थित है? यानी कि चंद्रनाहन जो झील है वो किस पर्वत चोटी से निकलती है? यानी कि चंद्रनाहन जो झील सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ये अपर शिमला में पड़ती है, रोहडू के, के पास ये पड़ती है। और चांसल जो चोटी है, चांसल ग्लेशियर से ये चंद्रता चंद्रनाहन झील जो है निकलती है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मणिमहेश झील किस जिले में स्थित है? यानी कि मणिमहेश जो झील है ये ये आपके पास जो है चंबा जिले में स्थित है। बहुत फेमस ये झील रहती है। यहाँ पर जो है जन्माष्टमी जो आपके पास शिवरात्रि के टाइम जो है अगस्त माह में, अगस्त माह में सॉरी, यहाँ पर जो है लोग यात्रा करते हैं। तो काफ़ी फेमस यहाँ ये झील रहती है और स्नान यहाँ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोंग बांध किस राज्य में स्थित है? तो पोंग बांध जो है ये आपके पास है हिमाचल में। और हिमाचल के कहाँ ये पोंग बांध? हिमाचल के कांगड़ा में स्थित है और ब्यास नदी के ऊपर ये बांध बना है, पोंग बांध बना है कांगड़ा। और इस बांध का जो नाम है महाराणा रंजीत सिंह जो है इस बांध का नाम रखा गया है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है। डायरेक्टली पूछा जाता है कि हिमाचल प्रदेश में महाराजा रणजीत सिंह बांध बांध को किस नाम से जाना जाता है? तो उन्हें पोंग बांध के नाम से जाना जाता है। ये ब्यास नदी पर बना हुआ है और कांगड़ा जिले में ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मणिमहेश यानी कि मणिकर्ण के गर्म जल स्रोतों के किनारे पर स्थित है। यानी कि मणिकर्ण जो है आपके पास किस जो किस नदी के किनारे स्थित है? तो मणिकर्ण आपके पास है, आपको पता है मणिकर्ण आपके पास कुल्लू मनाली में है, मनाली में है। तो आपके पास ये पार्वती नदी के किनारे पर ये मणिकर्ण बसा है, तो पार्वती नदी के किनारे ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुल्लू का कसौल किस लिए प्रसिद्ध है? तो कुल्लू का कसौल आपको पता होगा ये गर्म पानी के लिए, गर्म पानी के झरनों के लिए ये प्रसिद्ध है। तो आपको पता है कि कुल्लू में कई जगह जैसे कि मणिकर्ण में गर्म पानी का स्रोत है और उसके अलावा आपके पास तत्ता पानी में भी गर्म पानी के स्रोत है और ज्यूरी वहाँ पर भी आपके पास गर्म पानी के स्रोत है। हिमाचल में इस प्रकार कई जगह पर जो है जब गर्म पानी के स्रोत है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ब्यास कुंड कहाँ स्थित है? यानी कि ब्यास कुंड जो है आपके पास स्थित है रोहतांग दर्रे के पास, तो रोहतांग दर्रे के पास। और ब्यास नदी जो है आपको पता है रोहतांग दर्रे के पास से ही निकलती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में विद्यमान विभिन्न जल स्रोतों में सर्वोच्च प्रतिशत किस स्रोतों का है? हिमाचल प्रदेश में जो जल स्रोतों विद्यमान जल स्रोत है उसमें सर्वाधिक जो प्रतिशत है वो किसका है? उसमें जो जलप्रपात यानी कि जो झरने होते हैं और वो आपके लिए जलप्रपातों का जो है सबसे बड़ा स्रोत हिमाचल में एज जो परसेंटेज है। और जो जल स्रोत आपके पास है, कई झरने हिमाचल प्रदेश में बहते हैं, जैसे कि बस्सी और ददराना नामक जो झरने हैं वो आपके बिलासपुर में हैं, जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट रह सकते हैं। और इसके अलावा भी चैडविक जो झरना है वो आपके पास समर हिल शिमला में स्थित है। और भी कई झरने हिमाचल प्रदेश में बहते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है तत्ता पानी नामक गर्म पानी का चश्मा किस जिले में स्थित है? जो ये तत्ता पानी जो गर्म पानी का चश्मा है ये हिमाचल प्रदेश के जो है मंडी जिले में पड़ता है। मंडी जिले में जो करसोग तहसील है उसके ये नज़दीक पड़ता है। तो यहाँ पर भी काफ़ी जो है गर्म पानी के स्रोत हैं, जहाँ पर जो लोग है शिवरात्रि के टाइम पर जो है और माघ माघ जो अब आपका लगता है उस टाइम वहाँ पर स्नान करते हैं। तो इस प्रकार लगभग आज हमने यहाँ पर 20 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेंगे। और यदि आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और अपने फ्रेंड्स के ग्रुपों में शेयर कर सकते हो। और इसी प्रकार के वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हो। और लेटेस्ट जॉब नोटिफिकेशन भी आपके लिए हम लेकर आते रहते हैं। आपको पता है कि हिमाचल प्रदेश में बहुत जल्द अब पटवारी की भी पोस्ट निकलने वाली है, तो उसके रिगार्डिंग भी हम आपको इसमें स्टडी मटेरियल ज़रूर प्रोवाइड करवाएंगे। तो आज की वीडियो आपको किस प्रकार की लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।